अब माल जिये कि यह कोई स्फियर है, this is the sphere जिस पर चार्ड हमने दिया QA QA या Q1 और इसकी रडियस है R1 राइट, चार्ड गिवेन is Q1 and its रडियस is R1 now this is the second sphere जिस पर हमने चार्ड दिया Q2 and its रडियस R2 its रडियस R2 similarly यह स्पियर है जिस पर हमने चार्ड दिया Q3 and its रडियस R3 तो यह केस्ट लेकर के हम पुरा करते हैं अब एक एक जिट को दखे Q1 यह inner sphere पर चार्ड है जिसकी रडियस R1 है Q2 middle sphere पर चार्ड है जिसकी रडियस R2 है और Q3 outer sphere पर चार्ड है जिसकी रडियस R3 है अब देखें इन चारों के चलते हैं हम potential कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले हम लोग निकालते हैं potential of sphere 1 यह जो sphere 1 है now this is the sphere 1 यह जो inner sphere है sphere 1 इस पर हम निकालेंगे और उसको कैसे दिखेंगे V1 is equal to 1 by 4 pi of silent naught यह तो common हो जाएगा और तीनों का contribution होगा है सबसे पहले हम लोग देखें कि for sphere 1 for sphere 1 यह point कहा है अगर इसका potential लेते हैं तो इसके surface पर है तो यह चाह हो जाएगा एक एक राइन और हम लिग लेते हैं कि इस V1 will be equal to एक राइन लिखने से जड़ा clear हो जाएगा कि इस V1 will be equal to V1 is V1 के लिए यह surface पर है ठीक है V2 के लिए यह inside है V2 in और V3 के लिए this is inside sphere 3 के लिए यह inside है समझे ना sphere 3 के लिए यह point अंदर में sphere 2 के लिए भी point अंदर में और sphere 1 के लिए this point is on the surface of the sphere देखें हाँ जाए इसके surface पर है यहाँ पर कोई point हमने P sphere P consider किया है और यह P 1 के surface पर है 2 के अंदर में और sphere 3 के अंदर में तो आई हम formula यूज करते है सब्सक्राइब करते हैं 1 के लिए surface पर हो और surface का formula का होता है q by capital r q by radius of the sphere तो q इस पर कितना है this is q1 और radius is r1 तो यह हो गया 2 के लिए अंदर में है 2 के लिए अंदर में तो इस उकल तो इस उकल तो surface potential तो 2 के लिए क्या हो जागा charge is q2 and radius is r2 and 3 के लिए भी अंदर में है तो 3 पर charge क्या हो जागा this is q3 and radius is r3 so this is the potential of sphere 1 right this is the potential of sphere 1 clear है क्योंकि शब्का contribution है now for v2 v2 के लिए हम लोग क्या करेंगे लखे ये v2 अब ये point p आन लेकरके v2 की बात जबाएगी तो हम यहाँ 2 के surface पर लेंगे this is point p dash right point p dash के हम बात करेंगे तो क्या होगा this will be sphere 2 के लिए ये surface पर होगा sphere 2 के लिए ये surface पर होगा sorry पहले sphere 1 की बात करें तो sphere 1 के लिए ये क्या होगा this is outside sphere 1 के लिए v1 o कर देते हैं इसको plus 2 के लिए surface पर है v2 yes कर देते हैं और 3 के लिए देखें 3 के लिए अंदर में है तो क्या करेंगे this is v3 inside और यहां से अगर हम formula use करते हैं तो 1 o बाहर के लिए है तो बाहर के लिए क्या होता है small r kq by small r तो 1 के लिए 1 by 4 by epsilon 0 ये common हो गया now this is q1 by small r ये point कहा है r2 के बराबर है small r is equal to r2 so this is q1 by r2 plus 2 के लिए surface पर है तो क्या हो जाएगा q2 by r2 और 3 के लिए का रहे है अंदर में है तो क्या हो जाएगा v inside is equal to v surface तो surface keep के लिए ये q3 के लिए क्या हो जाएगा this will be equal to r3 clear है देखिए ये point एकदम clear है now how to calculate potential of surface of sphere 3 अब देखिए अभी point P को अभ्याज आटा करके हम इधर कहीं consider करा है this is point P double dense करें on the surface of sphere number 3 तो अगर B3 की बाद करेंगे तो sphere 1 के लिए ये क्या होगा outside देखिए sphere 1 के लिए फाहर में ये point है 2 के लिए 2 के लिए outside और 3 के लिए this is surface ये हो गया हमारा formula अब देखिए बड़े अराम के निकालने 1 by 4 5 epsilon 1 by 4 5 epsilon तो this is V3, V2 and this is V3 कितना हो जाएगा ये देखिए यांसे ये कमर हो गया तो इस विल भी Q1 Q1 upon और outside के पाहन के radius का है R3 तो इस इस Q1 upon R3 और ये क्या हो जाएगा 2 के लिए भी बाहर है तो इस इस Q2 upon R3 and 3 के लिए surface पर है तो 3 upon R3 तो this is the concept इस तरह से potential scalar quantity है इसलिए हम इसको जब रिकली जोड़ते जाएगे add करते जाएगे चाहिए positive charge हो या negative charge